तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे खुद से घर बैठे अपने आधार कार्ड के हार्ड कॉपी यानी कि पीवीसी जो कार्ड होता है, जिस तरीके से जो पैन कार्ड होता है उस तरीके से आप खुद से ही घर बैठे आप आधार कार्ड को कैसे मंगवा सकते हैं, कैसे ऑर्डर कर सकते हैं, उसके लिए क्या प्रोसेस है, कि, कितना रुपया देना होगा, ये सब मैं आज के इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो जाने के लिए आज की इस वीडियो को इन तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम जब भी अपना आधार कार्ड बनवाते हैं तो नॉर्मली हम किसी साइबर कैफे से जाकर के या फिर जहाँ पे प्रिंट आउट होता है तो वहाँ से हम नॉर्मली अपने आधार कार्ड के हार्ड कॉपी को प्रिंट करवा लेते हैं PVC card पे। बट उसका जो क्वालिटी होता है उतना अच्छा नहीं होता है, उतना अच्छे तरीके से देखने में नहीं लगता है। बट वो भी हमसे पचास रुपये ले लेते हैं, कहीं कहीं तो हंड्रेड रुपीज़ भी ले लेते हैं। तो जब पचास रुपये देना है या फिर जब सौ रुपये देना ही है तो उतने रुपए में हमें अच्छा ऑफिशियल अच्छे तरीके का, जिस तरीके से पैन कार्ड हमारा पोस्ट ऑफिस से आता है तो उसी तरीके से अगर आधार कार्ड घर बैठे हम खुद मंगवा सकते हैं पचास रुपये में, तो फिर पैसे दे करके हम किसी भी साइबर कैफ़े से या फिर जहाँ पे प्रिंट आउट होता है तो वहाँ से हम पैसे दे करके किसी भी बेकार क्वालिटी के आधार कार्ड को हम क्यों प्रिंट आउट करवाएं, किसी भी बेकार क्वालिटी के आधार कार्ड के PVC card को क्यों ले। तो चलिए बिना किसी देरी के जल्दी से मैं आपको बता देता हूं कि आप कैसे ओरिजिनल ऑफिशियल जो अच्छे क्वालिटी का PVC aadhar card होता है उसे कैसे आप ऑर्डर कर सकते हैं, वो भी पचास रुपये में। तो उसके लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन या फिर किसी भी डिवाइस में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ से आपको सर्च कर लेना है U I D A I. U I D A I search करते ही यहाँ से आपका आधार का ऑफिशियल जो वेबसाइट होता है uidai का, वो यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो आप इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ से सबसे पहले अगर आप एक मोबाइल फ़ोन यूज़र हैं, अगर आप मोबाइल फ़ोन में इस वेबसाइट को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करके एंड यहाँ से डेस्कटॉप साइट को इनेबल ज़रूर कर लेंगे। इनेबल करते ही आपका जो ये वेबसाइट है वो बिल्कुल डेस्कटॉप की तरह इंटरफेस करने लगेगा। तो यहाँ से आप जिस भी लैंग्वेज में आगे बढ़ना चाहते हैं, जिस भी लैंग्वेज में आप इस वेबसाइट को ओपन करना चाहते हैं, उस लैंग्वेज पे आप क्लिक कर लेंगे। लैंग्वेज पे क्लिक करते ही आपका वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ से आपको एक ऐड देखने को मिलेगा, तो यहाँ से क्रॉस पे क्लिक करके इसको, इस ऐड को रिमूव कर लेंगे और यहाँ से आप जूम कर लेंगे इस वेबसाइट को थोड़ा सा। तो वे जूम करते हैं तो यहाँ से आपको देखने को मिल जाता है गेट आधार के सेक्शन में नीचे में ऑर्डर आधार PVC card, और यहीं से आपका ऑप्शन मिल जाता है check Aadhaar PVC card status. तो जब आप आधार कार्ड जब आप आधार कार्ड के PVC card को ऑर्डर कर देंगे तो आपको वहाँ पे एक रेफरेंस नंबर मिलेगा। उसी रेफरेंस नंबर से आप यहाँ से चेक भी कर सकते हैं कि आपका आधार कहाँ तक पहुँचा है, क्या आपका प्रोसेस हुआ है। तो यहाँ से आपको सिंपली ऑर्डर करने के लिए क्लिक कर लेना है ऑर्डर आधार PVC card पे।
यहाँ क्लिक करते ही यहाँ से आपका लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही यहाँ से ऊपर में इंटर आधार का ऑप्शन मिल जाता है और नीचे में इंटर एबव कैप्चा का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से ऊपर में आप जिस भी आधार कार्ड को जिस भी आधार कार्ड के PVC card को ऑर्डर करना चाहते हैं उस आधार कार्ड के नंबर को यहाँ पे टाइप कर लेंगे और यहाँ से जो कैप्चा कोड शो कर रहा है उसको यहाँ पे नीचे में टाइप कर लेना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। तो अगर आपका मोबाइल नंबर आपके आधार में अगर लिंक नहीं होगा, ऐड नहीं होगा, तो फिर आप इस प्रोसेस को कंप्लीट नहीं कर सकते हैं, आप कोई भी आधार के सर्विस को यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो अगर आपका आधार में मोबाइल नंबर ऐड नहीं है तो फिर आप किसी भी नियर बाई सर्विस सेंटर में जाकर के वहाँ से आप अपने मोबाइल नंबर को आप ऐड करवा लीजिएगा, अपने आधार कार्ड में लिंक करवा लीजिएगा। लिंक करवाने के बाद आपके भी मोबाइल नंबर पे ओटीपी आने लगेगा। तो ओटीपी आने के बाद यहाँ से ओटीपी को टाइप कर लेंगे और नीचे में लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है, लॉगिन पे क्लिक कर लेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही यहाँ से आपका आधार प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आपका ऑप्शन मिल जाता है ऊपर में ऑर्डर आधार PVC card, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ क्लिक करते ही आपका जो भी डिटेल है वो यहाँ से आपका शो कर देगा। तो आप अपने डिटेल को एक बार देख लेंगे और नीचे में यहाँ से आपका एड्रेस भी शो कर देगा। तो आप जब इसे PVC आधार कार्ड को ऑर्डर करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जो भी एड्रेस होगा वहीं पे आपका पोस्टमैन आके आपके PVC card को दे देगा, कुरियर कर देगा। तो यहाँ से आपका नीचे में ऑप्शन मिल जाता है नेक्स्ट, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ से आपका एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, I hereby confirm that I have, यहाँ से आप रीड कर लेंगे। तो ये पेमेंट का ऑप्शन है, यहाँ से आपको चेक मार्क पे क्लिक कर लेना है और क्लिक करते ही यहाँ से नीचे का ऑप्शन यहाँ से आ जाएगा मेक पेमेंट का। मेक पेमेंट पे आपको क्लिक कर लेना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करते ही यहाँ से पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं फिफ्टी रुपीज़ है, पचास रुपये आपको यहाँ पे पेमेंट करना है। तो यहाँ से आपको बहुत से ऑप्शंस मिल जाते हैं पेमेंट करने के लिए, UPI cards, wallet, net banking, WhatsApp. तो आप जिस भी तरीके से चाहें यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो आप पचास रुपये पेमेंट कर देंगे तो आपका पेमेंट हो जाएगा और उसके बाद लगभग तीन से चार दिन लगता है आपके पास, आपके घर पे जो आपका आधार में एड्रेस होगा वहाँ पे आपका आधार का PVC card आ जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया कि आपको वहाँ पे एक नंबर मिल जाएगा, तो उससे आप जहाँ से मैंने पहले आपको बताया कि कहाँ से आप स्टेटस चेक कर सकते हैं, तो वहाँ से जाकर के आप उस नंबर को ऐड करके अपने आप अपने PVC card को ट्रैक भी कर सकते हैं, उसका स्टेटस भी आप देख सकते हैं कि क्या प्रोसेस हुआ है, कहाँ तक आपका PVC card पहुँचा है, आपके पास कब आएगा। तो इसी तरह से आप आधार कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट uidai से जाकर के पचास रुपये पे करके आप अपने आधार कार्ड के ओरिजिनल ओरिजिनल हार्ड कॉपी यानी कि ओरिजिनल PVC card को घर पे मंगवा सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं, वो भी एक बहुत ही अच्छे क्वालिटी का। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो के साथ।